मानिय राश्ति अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने इस विशय पर आपने खुद ही बताया, वो अपना वक्ता विद्धे चुके हैं, उसके आगे और पीछे कुछ बोला जाना उचित नहीं है। जगहन्य अपराधों की घटनाओं में ब्रिधी हुई है, और उत्तर प्रदेश में तो बाढ़ा गई है। करने था बता देना और वहां के समाजित सांसत मानिय अवधिश परसाथ जी के साथ कि उनका आदमी है जोड़ देना। ये आम आदमी को बात समझ में आ रही है कि अगर इतने बड़े जगहन्य अपराध के बाद कौन उसके वकालत करता है। कोई भी हो उसने आपके साथ फोटो किचा लिए हो या मेरे साथ फोटो किचा लिए हो अगर इस तरह का अपराध करता है तो कानून उसके खिलाफ कारवाई करेगा। लेकिन यहां तो नमबर बढ़ाना है कानून की कारवाई के लिए अभी आगे उसको कोट के जरीए क्या होगा ये अपनी जगह है बुलडोजर ये कारवाई हमारी है इसका नमबर हमको मिलना चाहिए इनकाउंटर ये कारवाई हमारी है इसका नमबर हमको मिलना चाहिए हम कानून व्यवस्था और देश के सम्मिधान और उसके रास्ते से जो नियम और कानून है उसका पालन करने वाले लोग हैं हम मानते हैं कि किसी वर्ग जाती धर्म पार्टी का व्यक्ति हो यदि वो अपराद करता है तो वो उसका व्यक्तिगत कारेक्टर है और उसके लिए उसे जो कानून में सजा है वो मिलनी चाहिए लेकिन इसके लिए किसी पार्टी को किसी नेता को से जोड़ के राजनीतिक फाइदा उठाने के कोशिश करना ये इसमें उनकी दूशिक मानसिक्ता का परचे देता है मैं आपसे निवेदन पूर्वक आगरा करना चाहता हूँ कि क्या आयोध्या में जो बेटी के साथ यह चखने कटना हुई इस घटना की जतनी निंदा याए कम है लेकिन क्या इस घटना की आड में गाजीपूर में करंडा थादार छेतर के कोशंदेपूर गाउं में जो साल की बच्ची के साथ दरिंदे ने दरिंदगी की है बलातकार किया है लड़की मनासन है इस घटना का कहीं वड़न है इस घटना की कहीं चर्चा है अभी की घटना है क्यों नाम नहीं लिया जा रहा उसका क्यों नहीं नाम लिया जा रहा मेरे ही लोग सबात्षेत की दूस तरगत एक टीटी महोदे हैं यह टीटी महोदे रहने वाले गाजीपूर के हैं पोस्ट इनकी पोस्टिंग इनकी मौव में हैं उमर इनकी 35 साल है एक लड़की आती है दाना बुनवाने के लिए और उस लड़की को बहला फुचला के अपने घर में लेके चले जाते हैं और घ खटा-खट होगा उस खटा-खट मुगत मालिकी है पकलते देल पकलते देल इनका न बुल्डोजर चला इनके उपर बुल्डोजर नहीं चला बेटियां वो भी हैं जो गाजीपूर में दो घटना घटी अभी अभी और ना इनका इंकाउंटर हुआ अब हम थोड़ी कहने जाएंगे कि पहली घटना के लिए अशोक सिंग बिल्लू बाबा जो हिष्टी सीटर है करंदा थाने का और दूसरी घटना के लिए यह जो टीटी साहब है अरुन कुमार सिंग यह अरुन कुमार सिंग वो अशोक कुमार सिंग अब इनको क्यों चुपाया गया इनका क्यों नहीं इनका क्यों नहीं बुल्डोजर चला क्योंकि इनके पीट पे ठपा लगा हुआ है कि बीजेपी के लोग है इनके पीट पे ठपा लगा हुआ है कि हमारे मुक्मंत्री जी के जो किर्पा पात्र लोग हैं, उनके संदक्षन में पढ़ने वाले लोग हैं, सोजाती लोग हैं, इसकी चर्चा थोड़ी होगी, इसकी चर्चा होगी, ऐसे कैसे चलेगा, गाजीपूर में ही, हमारे गवरी शंकर चौरसिया जी, गहमर बहुत बड़ा गाउं है, एशिया का लिगेस्ट काम, वहां के एक सरीफ सज्जन इनसान है, उनकी बेटी को, नाबालिक बेटी को, उठा ले गए, ठाने के चक्कर लगा के दोड़ दोड़ के ठक गए, एफाई यार है, नामजद एफाई यार है, आज तक गिर्फतार ही नहीं, आज तक गिर्फतार नहीं आज जन्पद में जो पुलिस के कप्तान के साथ मिटिंग हुई, उस मिटिंग में मैंने इस बात को खुद उठाया, अज तक नहीं हुई, अब कैसे कहा जाए, कि इन लोगों ने अपराद करने वालों के विरुद्ध कारवाई करने में भी शिरिणी बना दी है, अगर भा उसे का घर भी गिना दो, गोली भी मार दो, और उसके साथ तमाम ऐसे लोगों को भी जोड़ दो, जिससे कि कोई राजनीतिक लाब मिल जाए, घटना ये है, पूरे प्रदेश में अपराद की बाड़ा गई है, हर जगा अपराद बढ़ा है, हत्याएं हो रही है, बलातकार हो रहा है, गरीबों की जमीनों पर कबजा हो रहा है, जो कुछ बचा खुचा है, जहां दबंग और सामंत कबजा कर रहे थे, अब नजूल बिल लाया गया है, अब इस बिल के माध्यम से सरकार गरीबों की घर उजाड़ करके उस पर कबजा करना चाहती है, अभी तो देख लेकिए विदान सवा से पास हो गया लेकिन विदान परशद में उसको परवर समिती को सौब दिया गया आगे क्या होता है लेकिन आम इनसान डरा हुआ है गाओं में इनकी मिशिनरी जो है तहसील का लिखपाल जिसके घर की तरफ ठीक से ताक दे रहा उस आम आदमी का तो हो जा रहा है हमना घरवा के दूबर देखला हमर लिखपाल साब खैरियत नहीं है वसूली हो रही है तुमने तो गउंसमाज की जमीन में मकान बना कहां बनाएगा देश पे अंग्रेजों का कबजा था सारे देश की जनता लड़ी है अंग्रेजों को भगाई है जिसके बा आज रह रहे हैं और उनके बच्चों से कहा जाएगा कागज देखाओ कितने लोगों के पास कागज है कितने लोगों ने रखी है सभी तो गाउं में बसे हैं और गाउं की वो जमीने जब चकबंदी हो रही थी तो अधिरिक्त जमीने निकाली गई उन्हीं जमीनों में पादी प्राच नमीन परती बंजर की जमीन रिजर्व खाते की जमीनों को खाली कराये जाए तो समझ में आता है कि किसी ने अगर चक्रोड पकड़ रखी है पोखरे पर कबजा कर लिया है कंपोष्ट खात का गढ़्धा साउरस्थान अगर किसी ने कबजा किया है श्रेणी 32 के अंतरगत अगर कोई रिजर्व जमीन पर कबजा है लेकिन हद है हद हो गई कि बंजर और परती और ऐसी जमीन जिस जो गरीबों के बसने के लिए है गरीबों को उजड़ा जा रहा है और ध्यान बाटने के लिए तरह तरह की नोटंकी हो रही है सर ड्यानने टेस्ट में मायावती टीकी तरफ से कहा गया हमें कुछ नहीं कहना है जो गेम हो रहा है जो मेस हो रहा है लोग तंसर के मंदिरों में हो रहा है अब हम घर वे बैठे हैं, तो हम तो ट्विटर तो करी सकते हैं, हम घर से बैठ करके ट्विटर के जरीए लोग सबा में खाता शुन, विधान सबा शुन समान, विशय उठाता कोई लोग सबा में, राज सबा में, विधान परशद में, विधान सबा में, वो तो है नहीं, परमादनिये मेरे लिए